हेलो मित्रों, मैं गोपाल सिंह कुशवाहा Digital Vartmaan में एक बार फिर आपका स्वागत है। हम 17 जनवरी 2022 को जिन स्टॉक में ट्रेड करने वाले उन स्टॉक के बारे में बात कर लेते हैं। उसके पहले आपसे कहना चाहूँगा कि अगर इसी तरह के स्टॉक और इसी तरह के परफॉर्मेंस आप लेना चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको जब हमारा वीडियो अपलोड हो तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए। शेयर लाइक करते रहिए। साथ ही आप हमारे पेड मेंबर बनने के लिए मेरी अप स्टॉक की लिंक से आपका अप स्टॉक का अकाउंट खोलें और उसी में ट्रेड करें। आप हमारे पेड मेंबर बन जाएंगे। पेड मेंबर बनने के बेनिफिट मैं आपको बतलाने वाला हूँ, वो देख लीजिए। पेड मेंबर बनने के फ़ायदे: रोज़ाना 2 से 3 कॉल मिलेगी, स्विंग ट्रेड मिलेगी जिसमें एक महीने के अंदर आपका अमाउंट डबल हो जाता है, बेस्ट होल्डिंग जिसमें अच्छा प्रॉफिट हो वह पोर्टफोलियो बनाने का गाइडेंस, तीस, तीस दिन के स्टॉक और ऑप्शन की ट्रेनिंग, फुल सपोर्ट हमारी टीम द्वारा, मुझसे शॉर्ट व्हाट्सएप पर चैटिंग, आपके लिए best planning in stock market. ये सारी चीज़ों का आपको बेनिफिट मिलने वाला है, तो आप ज़रूर से ज़रूर पेड मेंबर बने। बात करते हैं आज के STOCKS की। तो आज मतलब 17 जनवरी 2022 को जिन स्टॉक में मैं ट्रेड करने वाला हूँ वो टीसीएस है, पॉलीकैब है एंड कोफोर्ज। फ्राइडे को भी मैंने तीनों स्टॉक दिए थे, इन तीनों स्टॉक ने अच्छा परफॉर्मेंस दिया और मंडे को 17 जनवरी 2022 को भी इनके परफॉर्मेंस अच्छे मिलने वाले हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं टीसीएस पर। दोस्तों ये 10 मिनट के टाइम फ्रेम पर टीसीएस का चार्ट है। इस चार्ट में आपको मैं एक्सप्लेन करता हूं कि हम टीसीएस पे कैसे काम करने वाले हैं। आप ये चार्ट देख रहे हो, यहाँ पे मैं एक रेजिस्टेंस बता रहा हूँ आपको। ये अड़तीस पिचासी, सॉरी उनचालीस पिचासी एक रेजिस्टेंस है। अगर इस रेजिस्टेंस को ये उनचालीस पिचासी, उनचालीस पिचासी एक रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस जोन को अगर ये ब्रेक करता है तो हम बाई साइड बनाएंगे, हमको बाई करना है और हमारा स्टॉक हमारी डायरेक्शन में मोमेंटम करेगा। पर कंडीशन सिर्फ एक है कि आपको अड़तीस पिचासी के पहले बाई नहीं करना है। ये रेट आने के बाद ये लेवल इस उनचालीस पिचासी को ब्रेकअप करता है तभी आपको बाई करना है और उसी कंडीशन में आपको आपके स्टॉक में एंट्री करना है। टीसीएस में मोमेंटम रहेगा और अच्छे परफॉर्मेंस की उम्मीद भी है। ये एक दो दिन में मुझे जहाँ तक लगता है ये इकतालीस सौ पचास तक के टारगेट दे सकता है, चार हज़ार एक सौ पचास तक के टारगेट दे सकता है एक दो दिन में। ज़्यादा से ज़्यादा ये तीन दिन चार दिन लेगा इस स्टॉक में और ये आपको टारगेट देगा। इसका पीछे कारण सिर्फ इतना सा है कि इसमें कंपनी का जो रिज़ल्ट आया था अभी थर्ड क्वार्टर का, वो रिज़ल्ट अच्छा था। साथ ही टीसीएस ने बायबैक की घोषणा की है, जिसमें इसके जो रेट्स डिक्लेयर करे हैं वो चार हज़ार पाँच सौ के ऊपर बायबैक की घोषणा करी है। तो यहाँ पर कुल मिलाकर रिटेल रिटेलर ट्रेडर्स को पाँच सौ रुपये का डिस्काउंट मिल रहा है। तो हर कोई रिटेलर ये चाहता है कि मैं टीसीएस में अपनी एंट्री बनाऊं और इसमें पाँच सौ रुपये का पाँच सौ पॉइंट का एक स्टॉक पर प्रॉफिट बनाऊं, क्योंकि कुछ दिनों बाद ये चार हज़ार पाँच सौ के ऊपर भी ट्रेड करने वाला है। जब बाईबैक की इसमें घोषणा हो चुकी है तो, क्योंकि कंपनी और पूंजी जुटाना चाह रही है, इसलिए उसने बाईबैक की घोषणा करी है चार हज़ार पाँच सौ के ऊपर, वहाँ से बाइंग कब बना है, तो इस स्टॉक में मोमेंटम अच्छा रह सकता है। अब हम आते हैं सेल साइड में, कहाँ पर हमको सपोर्ट मिल रहा है और उस सपोर्ट को अगर ब्रेक करता है तो फिर क्या होगा। पहले मैंने सपोर्ट शब्द का उपयोग कर दिया था ऊपर, आपको जो उनचालीस पिचासी दिखाया था वो सपोर्ट नहीं रेजिस्टेंस है। बाय मिस्टेक वो शब्द बोला गया है, उस सपोर्ट को आप रेजिस्टेंस समझें, ठीक है। और मैं अब बता रहा हूँ आपको सपोर्ट बता रहा हूँ। ये जो पा उनचालीस सौ तिरपन जो दिख रहा है आपको, यहाँ पर हमारा एक रेजिस्टेंस जोन है, सॉरी सपोर्ट जोन है। अगर इस लेवल को अगर ब्रेक कर देता है, अगर इस लेवल को ब्रेक कर देता है तो हमको सेल साइड पोजीशन बनाना है। ब्रेक डाउन किया है अगर इस लेवल को तो हमको सेल साइड पोजीशन बनाना है, और सेल साइड पोजीशन बनाएंगे तो हमें बहुत अच्छे टारगेट मिल सकते हैं, क्योंकि मार्केट में मोमेंटम था, इसने अपना हाई बनाया है। हाई बनाने के बाद में ये नीचे आ रहा है, तो अगर नीचे आता है तो इस लेवल को ब्रेक करेगा तो बिल्कुल इसमें प्रॉफिट बुकिंग आएगी। लोग अपना प्रॉफिट बुक करने की कोशिश करेंगे यहाँ पर, जिन्होंने पहले ख़रीदा था। और अगर उनचालीस पिचासी का अगर लेवल ब्रेक करता तो बिल्कुल इसमें बाइंग आने वाली है और बाइंग ज़ोरदार बाइंग आने वाली है, क्योंकि इस लेवल का लोग इंतज़ार कर रहे हैं, बायर्स लोग इसका इंतज़ार कर रहे हैं, तो इस लेवल पे आपको बाई करना है। स्टॉक में पोजीशन बनाने की बात करते हैं। उनचालीस पिचासी को अगर ब्रेकअप करता है तो हमको बाई पोजीशन बनाना है, और अगर यह स्टॉक उनचालीस तिरपन को फाइव थ्री को ब्रेक डाउन करता है तो आपको सेल पोजीशन बनाना है। और no zone trade, no trade zone हमारा जो रहता है, नो ट्रेड जोन हमारा जो है वो है उनचालीस अड़ सॉरी उनचालीस तिरपन से लेकर उनचालीस पिचासी तक। इस लेवल में आपको कोई ट्रेड पोजीशन नहीं बनाना है। ये मेरे लिए नो ट्रेड जोन होता है। बात रही स्टॉप लॉस की, स्टॉप लॉस हम पेड मेंबर में बतलाते हैं, आपको स्टॉप लॉस पेड मेंबर में, पेड मेंबर ग्रुप में मिल जाएगा। तो इसी तरह के आप परफॉर्मेंस हमारे स्टॉक से लेना चाह रहे हो, अच्छा प्रॉफिट बना रहना चाह रहे हो, तो आप हमारी अप स्टॉक के लिंक से आपका अकाउंट ओपन करें और हमारे पेड मेंबर बन जाएं। उसके बेनिफिट मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताए हैं और स्टॉप लॉस भी आपको वहीं उन्हीं लोगों को मिलता है। अब टारगेट की बात करते हैं। टीसीएस के टारगेट्स क्या-क्या होंगे। ये टीसीएस के टारगेट है सत्रह जनवरी एक दो हज़ार बाईस के। बाई साइड आपका टारगेट मिलने वाला है। उनचालीस पिचासी के लेवल को ब्रेक करता है तो आपको बाई करना है। टारगेट रहेगा पहला चार हज़ार एक, चार हज़ार सोलह, चार हज़ार बत्तीस, चार हज़ार अड़तालीस, चार हज़ार चौंसठ, अस्सी, छन्नू और बारह। ये टारगेट हो सकते हैं। ये आज, आज और मतलब सत्रह जनवरी मंडे को और मिल सकते हैं इसके आगे, या इससे ज़्यादा भी मिल सकता है, या यहाँ तक टारगेट मिल सकते हैं, मिलने की संभावना है। ठीक है, अब आपका स्टॉप लॉस कैसे ट्रेल करना है, कैसे आपको आपकी ट्रेड अगर प्रॉफिट में जा रही है, आपके डायरेक्शन में जा रही है, तो उसमें आपको स्टॉप लॉस कैसे ट्रेल करना है, वो सब आपको पेड चैनल में मिलेगा। उसके लिए आपको अपस्टॉक की लिंक से अकाउंट ओपन करना होगा। ये सेल साइड के हमारे टारगेट है। उनचालीस तिरपन को अगर ब्रेक करता है, ब्रेक डाउन करता है तो उनचालीस अड़तीस, उनचालीस बाईस, उनचालीस छः, उनचालीस अड़तीस का इक्यानवे, अड़तीस पिचहत्तर, इस तरह के हमारे टारगेट है। ये नो जोन ट्रेडिंग दिया हुआ है। तो ये रहे हमारे सत्रह जनवरी मंडे को टीसीएस के टारगेट। अब नेक्स्ट स्टॉक की बात करते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट स्टॉक है हमारा पॉलीकैब, जो जिन्होंने क्लोज, ये स्टॉक क्लोज हुआ था छब्बीस तिरानवे पर और हाई कुछ लगाया था इसने सत्तावन चौपन के समथिंग या सत्तावन उनसाठ के लगभग इसने हाई लगाया था। आइए इसके चार्ट पर चलते हैं। ये हमारे सामने इसका चार्ट है। इस चार्ट में हमारी बाइंग पोजीशन बनती है। नेक्स्ट स्टॉक है हमारा पॉलीकैब। पॉलीकैब के बारे में बात करते हैं। इसका क्लोजिंग प्राइस है छब्बीस सौ तिरानवे। इसने हाई बनाया है पिछले ट्रेडिंग डेज में सत्तावन उनसाठ का और इसने लो बनाया था छब्बीस बावन का। आते हैं हम इसके चार्ट पर आते हैं। इसका ये चार्ट है। चार्ट में आपको एक सत्ताईस ज़ीरो चार पर एक ब्लैक कलर में एक लाइन दिख रही है, हॉरिजॉन्टल लाइन। मैं इसको ड्रॉ करने की कोशिश करता हूँ। ये लाइन है, इस लाइन पर एक रेजिस्टेंस है। इस स्टॉक में इस लाइन पर एक रेजिस्टेंस है। जब भी इस रेजिस्टेंस को ये ब्रेक करता है तो एक अच्छी मोमेंटम आने की संभावना रहती है। फ्राइडे के दिन इसने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया और एक अच्छी मोमेंटम दी। इसने यहाँ सर लगभग पचपन से साठ पॉइंट दिए। ठीक है, कल भी यही होने वाला है। इस स्टॉक में अगर इस रेजिस्टेंस को इसने ब्रेक किया तो एक अच्छा मोमेंटम दिखने वाला है और इसका जो क्वार्टरली रिजल्ट भी आने वाला है, थर्ड क्वार्टर का रिजल्ट इसका शायद डिक्लेयर होने वाला है ट्वेंटी वन फर्स्ट जनवरी को। तो I think ये उस उस समय तक ये अच्छे परफॉर्मेंस में रहने वाला है स्टॉक और अच्छे प्रॉफिट देने वाला है। तो सत्ताईस सौ चार के ऊपर अगर आप ये स्टॉक ट्रेड करने लगे तो आपको बिल्कुल एंट्री बनाना है इस स्टॉक में और अच्छे प्रॉफिट गेन करना है। अब बात करते हैं इसके सेल साइड के व्यू की। जो सेल साइड इसका व्यू बनता है छब्बीस सौ अठहत्तर पर। एक यहाँ यहाँ पर एक रेज छब्बीस सौ अठहत्तर पर एक सपोर्ट लेके बैठा हुआ है ये।
जो ये आपको लग रहा है यहाँ पर जो लेवल है छब्बीस सौ अठहत्तर सेवन एट, ये यहाँ पर एक सपोर्ट है। इस सपोर्ट को अगर ब्रेक करता है मार्केट मंडे के दिन तो स्टॉक में सेल साइड का व्यू रहेगा। इस स्टॉक में सेल साइड का व्यू रहेगा और ये सत्ताईस सौ चार के लगभग, ज़्यादा ऊपर लाइन ड्रा हो गई है, मैं नीचे ड्रॉ करता हूँ। ये छब्बीस सौ अठहत्तर और ये सत्ताईस सौ चार। अगर ऊपर वाली लाइन को सत्ताईस सौ चार के लेवल को ब्रेकअप करता है तो स्टॉक ऊपर की साइड भगने वाला है। और अगर सत्ताईस सौ सॉरी छब्बीस सौ अठहत्तर सेवन एट को ब्रेक डाउन करता है तो मार्केट नीचे की तरफ मोमेंटम रहेगा। दोनों साइड तभी पोजीशन बनाना है जब ये लेवल ब्रेक अप करे, ब्रेक डाउन करे। और इस जोन में नो ट्रेडिंग जोन रहेगा। इस जोन में आपको कोई ट्रेड नहीं करना है क्योंकि यह जोन नो ट्रेडिंग जोन है। आइए इसके टारगेट के बारे में बात करते हैं। इसके टारगेट क्या रहने, सत्रह जनवरी 2022 के पॉलीकैप के जो टारगेट रहने वाले हैं, अगर ये 2704 के लेवल को ब्रेकअप करता है तो आपको बाइंग पोजीशन बनाना है। पहला टारगेट आपका सत्ताईस सौ सत्रह, सत्ताईस सौ तीस, सत्ताईस सौ तिरालीस, सत्ताईस सौ छप्पन, सत्ताईस सौ उनसत्तर, ऐसे आपके टारगेट रह सकते हैं। और अगर इसने sell side sell side view करा है, इसका सेल साइड का व्यू रहा छब्बीस सौ अठहत्तर को अगर ब्रेक डाउन करा है तो इसके इसके टारगेट रह सकते हैं छब्बीस सौ पैंसठ, छब्बीस सौ बावन, छब्बीस सौ उनचालीस, छब्बीस सौ सत्ताईस, छब्बीस सौ चौदह। और भी और भी नीचे गिर सकता है। ये आपको आपके स्टॉप लॉस को ट्रेल करके सारे टारगेट को लेने की कोशिश करना है। और अगर आप सही स्टॉप लॉस ट्रेलिंग सीखना चाहते हैं मेरे स्टॉक में कैसे होती है और स्टॉप लॉस आपको चाहिए तो आप हमारे पेड मेंबर बनिए, आपको सारी चीज़ें मिलेगी, सब कुछ आपको सिखाया जाएगा। नेक्स्ट स्टॉक की बात करते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट स्टॉक है हमारा टीसीएस। टीसीएस नहीं है, टीसीएस मैं दे चुका हूँ। कोफोर्ज नेक्स्ट स्टॉक है हमारा कोफोर्ज। ये बंद हुआ है फाइव सिक्स डबल एट पर। इसने लास्ट ट्रेडिंग में सत्तावन सौ दस का हाई बनाया है और छब्बीस सौ पच्चीस का लो। अब बात करते हैं इसके चार्ट पर। यह चार्ट आपके सामने है। चार्ट में मैं दिखाता हूँ कि ये कब बाइंग पोजीशन बनाएगा, कब सेलिंग पोजीशन बनाएगा, कौन सा नो ट्रेड जोन रहे। हम इसके चार्ट पर आ गए हैं। दोस्तों ये एक सपोर्ट है।
और एक रेजिस्टेंस भी है, बट अभी रेजिस्टेंस है सत्तावन सौ बराबर पाँच हज़ार सात सौ एक रेजिस्टेंस भी है, एक सपोर्ट भी है, बट अभी हमारा स्टॉक नीचे ट्रेड कर रहा है तो ये हमारे लिए रेजिस्टेंस हो गया है। आप देखिए इसने लास्ट कुछ ट्रेडिंग सेशन में इसी लाइन के नीचे ट्रेड किया है, इसको बार बार टच करके नीचे आया, इसको बार बार टच करके नीचे आया। मतलब हम तभी बाइंग पोजीशन बनाएंगे जब इस सपो इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा। सत्तावन सौ रुपये के ऊपर जब ये ब्रेकअप करेगा तभी हमको हमारी बाई पोजीशन बनाना है। इसके पहले हमें हमारी कोई बाई पोजीशन नहीं बनाना है। ये बाई साइड का व्यू है। इसके बाद हमारे टारगेट मिलने वाले हैं। टारगेट मैं आपको टारगेट चार्ट में दिखाऊंगा और सेल साइड का व्यू दिखाता हूँ। सेल साइड का व्यू कहता है, मेरा जो सेल साइड का व्यू कहता है वो क्या कहता है, वो यही कहता है कि अगर स्टॉक छब्बीस सौ तिरसठ रुपये पर समथिंग छब्बीस सौ तिरसठ रुपये के लगभग आता है और इस लेवल को ब्रेक डाउन कर देता है तो आपको सेल पोजीशन बनाना है। क्या ट्रिगर है? छप्पन सौ तिरसठ रुपये। छप्पन सौ तिरसठ रुपये को इसने ब्रेक डाउन किया तो आपको सेल पोजीशन बनाना है। अब सेल पोजीशन बनाना, आपके स्टॉप लॉस क्या रह सकते हैं वो आपको पेड मेंबर बनने पर पता चलेगा। आप पेड मेंबर बनिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करिए। साथ ही वीडियो को शेयर भी करना ना भूलें। इस तरह का बेनिफिट और भी लोग उठा सकते हैं जैसा आप उठा रहे हैं। ठीक है, तो सेल साइड जाना है, कब जाना है? फाइव सिक्स थ्री के लेवल को अगर ये ब्रेक कर देता है तो आपको सेल साइड जाना है। और बाई साइड कब जाना है? जब ये सत्तावन सौ रुपये के लेवल को ब्रेक कर देता है आपको, तब आपकी पोजीशन बनाना है। बाई साइड सत्तावन सौ के ऊपर बाई पोजीशन बनाना है, सेल साइड आपको छप्पन सौ तिरसठ के नीचे। और इसके बीच में अगर रहता है स्टॉक तो मैं कहूँगा no trade zone, no trade zone. इस जोन में कोई ट्रेडिंग नहीं है, इस जोन में आपको कोई ट्रेड नहीं करना है। ठीक है, तो ये रहा आपका कोफोर्ज। अब कोफोर्ज की बात कर लेते हैं इसके टारगेट की। तो टारगेट दिखा देता हूँ मैं। ये टारगेट चार्ट आ गया है। इस चार्ट में आप देख, देख सकते हैं मैंने ये मेरे प्रीमियम जो पेड, पेड ग्रुप है, मेरा पेड चैनल है, उस पेड चैनल में मैंने ये स्टॉक दे रखा है, जिसमें सत्रह जनवरी एक सत्रह जनवरी 2022 मंडे के लिए दिया है। अब इसमें मेरा बाई साइड का व्यू है। सत्तावन के लेवल को ब्रेक करता है तो आपके टारगेट रहेंगे सत्तावन सौ उन्नीस, सत्तावन सौ अड़तीस, सत्तावन सौ सत्तावन, सत्तावन सौ छिहत्तर। और भी टारगेट है, आप ले सकते हैं। क्यों ले सकते हैं ये सारे टारगेट, कैसे मिल सकते हैं? ये सारे टारगेट मिल सकते हैं इसलिए मिल सकते हैं कि IT के स्टॉक में मोमेंटम रहेगा। उसके पीछे पिछले कुछ कंपनियों के नतीजे अच्छे आने के कारण है। टीसीएस में बायबैक हुआ है, बायबैक की घोषणा हुई है, इसलिए इसके ऊपर की साइड के मोमेंटम अच्छे रह सकते हैं। सेल साइड का भी क्यों बात करते हैं, सेल साइड में मोमेंटम कम रह सकता है, कम सेलिंग, सेलिंग प्रेशर कम रहेगा। वही कारण है क्योंकि टीसीएस में बायबैक की घोषणा हुई है और IT sector में अच्छा इम्प्रूवमेंट है। तो ये तिरसठ सौ छप्पन सौ तिरसठ से नीचे आपको सेल करना है और आपके टारगेट है छप्पन सौ चौवालीस, छप्पन सौ पच्चीस, छप्पन सौ छः, पचपन सौ अट्ठासी, ये टारगेट रह सकते हैं। नो ट्रेड जोन है आपका छप्पन सौ तिरसठ से सत्तावन सौ। ठीक है दोस्तों, तो ये आपका कोफोर्ज रहा है, ये कोफोर्ज के टारगेट हो गए। मैंने आज जो स्टॉक दिए वो है, मैं ये मेरे ट्रेनिंग का पार्ट है, मेरे जो पेड मेंबर है उनके लिए ट्रेनिंग का सेशन था आज। उस सेशन में मैंने स्टॉक मार्केट टर्मिनोलॉजी सिखाया है, स्टॉक मार्केट में कौन-कौन सी टर्मिनोलॉजी यूज़ होती है, कौन-कौन से वर्ड यूज़ होते हैं, शेयर क्या होता है, स्टॉक क्या होता है, डीमैट अकाउंट क्या होता है, ऑप्शन क्या होता है, कॉल क्या होता है, पुट क्या होता है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में मैंने एक्सप्लेन करी है। आप भी इस तरह की ट्रेनिंग चाहते हो तो आप मेरा पेड मेंबर बन जाइए। साथ ही मैं पिछले फ्राइडे को जो हमारे दिए हुए स्टॉक ने जो परफॉर्मेंस दिया था वो दिखाना चाहता हूँ आपको। ये हमारे स्टॉक का परफॉर्मेंस है, कोफोर्ज को सेल साइड किया था मैंने, मैं से कोफोर्ज में 50 क्वांटिटी रिकमेंड करता हूँ, पॉलीकैब में 125 करता हूँ और टीसीएस में 75 करता हूँ। मेरे पॉलीकैब ने दोनों साइड मेरा व्यू दिया है, पॉलीकैब ने सेल साइड भी बताया, टारगेट दिए हैं और, अ, बाई साइड भी टारगेट दिए हैं। कोफोर्ज ने सिर्फ सेल साइड टारगेट दिए थे और टीसीएस ने ओनली बाई साइड दिया है और टीसीएस का व्यू कल भी बाई साइड देने का ही है। तो ये हमारे टारगेट रहे भैया, और, अ, सॉरी टारगेट क्या, ये हमारे STOCKS रहे लास्ट ट्रेडिंग डेज के। इनमें हमारा प्रॉफिट हुआ। अगर आप ऑलमोस्ट अगर इतना ही ट्रेड करते, इस, इस क्वांटिटी को इतना मैनेज करके अगर ट्रेड करते तो आप 19,200 का प्रॉफिट बना सकते थे। ये कोई कम प्रॉफिट नहीं है दोस्तों, एक दिन में स्टॉक में 19,200 का प्रॉफिट, और ये प्रॉफिट कंटिन्यूसली चला आ रहा है। पिछले एक से दो महीने से एक भी जो स्टॉक है इसमें एक भी स्टॉप लॉस ट्रिगर नहीं हुआ है। बाय मिस्टेक आप लोगों ने किया, उसके लिए मैं कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ। मेरे अकॉर्डिंग मैं जैसे बताया हूँ, जैसे मेरे पेड मेंबर को मैंने समझाया है, जैसे उनको टारगेट लेना सिखाया है, जैसे उनको स्टॉप लॉस ट्रेल करना सिखाया है, उस तरीके से अगर ट्रेड करेंगे तो आप बिल्कुल कभी भी लॉस की कंडीशन में मैं में से नहीं निकलेंगे, क्योंकि मैं तीन स्टॉक देता हूँ। बाय मिस्टेक भी अगर एक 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 स्टॉक में स्टॉप लॉस ट्रिगर हो जाता है तो आपको दो स्टॉक प्रॉफिट में बनाने वाले होते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही है, कल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।